Bollywood industry में सुपरस्टार salman khan को आपने देखा होगा। रिसेंटली IIFA अवार्ड दो हज़ार बाईस के रेड कारपेट पर salman ने ग्रैंड एंट्री की और इस मौके पर salman khan का डायपर लुक, उनका बहुत ही खास अंदाज, डांस परफॉर्मेंस से लेकर बहुत ही खूबसूरत स्टाइल में एंट्री करना चर्चा का विषय रहा। हमेशा की तरह सबसे स्टाइलिश लुक में salman नजर आए। बैचलर बनकर salman khan ने एंट्री की। ज्यादातर यहाँ पर सेलिब्रिटीज कपल गोल्स भी शेयर करते नजर आए थे, लेकिन salman khan को इस अवार्ड शो में सबसे ज्यादा अट्रैक्टिव लुक के साथ सबसे ज्यादा अट्रैक्शन की सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बनते हुए देखा गया। तब वो सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बन गए जब aishwarya, abhishek, राध्या जैसे बच्चन फैमिली के इन फेमस नाम के सामने salman khan स्टेज से उतरते हैं और वहां पर अपनी पुरानी फिल्म के किस्से बताते हुए काफी भावुक हो जाते हैं। salman की आंखों में आंसू आ जाता है और salman khan अपनी बातों से लड़खड़ाती हुई आवाज से अपने भाव को व्यक्त करने के बिना नहीं रह पाते। जी हां, salman khan IIFA award दो हज़ार बाईस के मौके पर अपनी फिल्म फूल के पत्थर को लेकर पुराना किस्सा बयां कर रहे होते हैं। वहां पर दर्शक वहां पर काफी ज्यादा देखा जाए तो, माफ कीजिएगा, फिल्म पत्थर के फूल को लेकर हम बात कर रहे हैं, salman khan की फिल्म पत्थर के फूल की बात कर रहे हैं, उसे लेकर salman khan ने किस्सा बयां किया और उसके बाद वहां पर मौजूद तमाम सेलिब्रिटीज भी काफी भावुक हो जाते हैं। वो वीडियो काफी तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है जिसमें salman khan अपने फिल्म को लेकर बातें कर रहे हैं। तो हम आपको वो खास नज़ारा दिखाएंगे जब salman सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बने और इस मौके पर अपने फिल्म पत्थर के फूल को लेकर बार बार कुछ बातें वो जिक्र कर रहे थे और इस पर चर्चा करते हुए उनकी आंखों के आंसू बार बार बहते नजर आए। देखिए ये खास वीडियो।
जी हाँ, आपको यकीन नहीं होगा लेकिन IIFA अवार्ड समारोह के दौरान salman khan रो पड़े हैं। जी हाँ, IIFA अवार्ड समारोह के दौरान स्टेज के नीचे आकर aishwarya, abhishek, आराध्या सब की मौजूदगी में, बॉलीवुड के तमाम बड़े दिग्गजों की मौजूदगी में सुपरस्टार्स के सामने salman रो पड़े। आंखों में आंसू लेकर उन्होंने एक स्पीच डिलीवर किया। salman ने कहा फिल्म मिलने को लेकर उन्हें कैसे फिल्म मिले थे इस बारे में salman khan ने जानकारी दी। दुख जाहिर किया salman khan ने। फिल्मी सफर उस वक्त कैसे उनका शुरू हुआ था और पुराने दिनों को याद कर वो भावुक हो गए। aishwarya, abhishek सभी वहां मौजूद थे।
और salman khan का इस तरह से ये बात बताना फिल्म कैसे उन्हें मिली थी, लोगों को काफ़ी इमोशनल कर गया। आप आप तस्वीर देखिए, ये वीडियो की वो तस्वीर हम आप सबके बीच कैप्चर करके लेके आए हैं हमारे इस खास रिपोर्ट में। IIFA award दो हज़ार बाईस ये कल रात की फोटो है जो हम आप सबके बीच लेकर आए हैं। फिल्म पत्थर के फूल को लेकर कैसे साल उन्नीस सौ इक्यानवे में फिल्म पत्थर के फूल salman को मिली थी, जिसमें रवीना टंडन लीड एक्ट्रेस के तौर पर थी, ये बताते हुए salman नजर आए थे। पाँच लाख रुपए मिले थे और तब जाकर उन्हें फिल्म मिला था। और बॉक्स ऑफिस कलेक्शन इस फिल्म की बारह करोड़ रुपए थे उस वक्त। आज के समय में उनासी करोड़ के आसपास की कमाई होती है इस फिल्म की। आप समझिए जरा इस फिल्म को लेकर salman ने क्यों कहा था, क्योंकि इस फिल्म में सूरज के किरदार में salman नजर आए थे। आनंद बालानी ने इस डायरेक्ट किया था, राम लक्ष्मण इसके म्यूजिक डायरेक्टर थे, salman रवीना इसमें लीड रोल में थे, रीमा लागू, विनोद मेहरा, किरण कुमार भी इस फिल्म में थे। और कहानी फिल्म बहुत इमोशनल थी, याद करते हुए salman भावुक हो गए। next nine news से तृप्ति की रिपोर्ट।